आदाब और नमस्कार मैं हूँ सुल्तान कुरेशी और आप देख रहे हैं भीवंडी समय न्यूज इस वक्त की आपको भीवंडी के खबर पताने जा रहे हैं तो चलिए बात कर लेते हैं आप फिर आज फिर राजिनतिक पार्टियों की आज भिवन्डी के एक वर्ष करकरता बिलाल कुरेशी इन्होंने NCP का दामन छोड़कर अभू का दामन पकड़ लिया है आईए जानते हैं इस प्रोग्राम में कि उन्होंने NCP का दामन छोड़कर का दामन को क्यों अपनाया है हलाकि हाल ही में ये NCP में शामिल हुए थे लेकिन शायद NCP पार्टी की जो सोच है जो उनका विचार धारा है वो शायद इनकी समझ में नहीं आया है इसलिए इन्होंने कांग्रिस पार्टी का दामन ठाम लिया है आज रानिया अकवराल जी ने इन्हें समान पत्रे नियुक्ति पत्रे और गुलपुशी केकर करके इन्हें पार्टी में शामिल कर लिया है उन्होंने बताया है कि पार्टी का काम जिस तरह के से चल रहा है इसलि जिसमें रहकर मैं विकास के काम को कर सकता हूँ, इनकी विचारधारा और मेरे विचारधारा में कोई फरक नहीं है, हम दोनों की सोच एक है, इसलिए मैं अपनी सोच रखने वारे पार्टियों में जाकर काम करना चाहता हूँ, क्योंकि NCP में रहकर मैं वो सारे माम काम को नही कर पा रहा था जो मुझे करना चाहिए था जो मुझे वार्ड की विकास के लिए करना चाहिए था मैंने हमेशा NCP में रहे कर जो है विकास के काम के बारे में सुचा है लेकिन कहीं न कहीं से मुझे मुझे पर दबाव बनाया जाता था लेकिन इस वज़े से जो हैं मैंने इस पार्टी को छोड़ कर कॉंग्रिस पार्टी का हाथ थामा है और इस हाथ को हमेशा मैं मजबूती पकड़े रहूंगा और इस हाथ को लेकर काम्यावी की बलंदियों को छोँगा इस पार्टी ने वादा किया है कि आपके विकास के काम में हम कभी आरे नहीं आएंगे और मुझे इस बात की खुशी है इस मौके पर कॉंग्रिस के बहुत से वरिष्ट प्रेकरता भी महां मौझोत है आप तस्वीरे में तमाम वरिष्ट कारकरताओं को देख सकते हैं या जो पुराने कार्यकरता भी मौझूद है आप सभी के तस्वीरे साफ तोर पर देश सकते हैं तो आज से जो है बिलाल कुरिशी कांग्रेस के हो लिये है और यूए कांग्रेस के बैनर तेले अपने तमाम विकास के कार्यों को करेंगे और उन्होंने वाता किया है कि मैं अपने को इस पार्टी में शामिल करोंगा आने वाले दिनों में ये एक बड़ा प्रोग्राम भी करके प्रेस कांफरेंस करके लोगों तक अपनी बातों का पहुंचाएंगे तो आप देख रहे हैं थे भीवन्डी समय न्यूज इसी तरह से भीवन्डी समय न्यूज के साथ में ज दूब कानी न्यूज करोंगे छयस सफते हैं